Hi guys, welcome to our YouTube channel 24 hours up to date. आज हम बात करने वाले एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो आपको अगला मल्टी बैगर स्टॉक बनते हुए दिख सकता है। जहां तक कि बजट के बारे में देखा जाए तो बजट में ज़्यादातर फोकस ऑटो सेक्टर पे दिया जा रहा था और ऑटो सेक्टर की जहां बात आ रही है तो ऑटो सेक्टर में स्क्रैपिंग पॉलिसी ये एक नाम हमें देखने को मिला। स्क्रैपिंग पॉलिसी के तहत हमें ये जब बात जानने को मिली कि कमर्शियल व्हीकल्स जो है उनको अब रोड पे चलने के लिए अब पहले की तरह फ्री नहीं रहेगा, उनको पंद्रह साल के बाद उनका फिटनेस टेस्ट कराना पड़ेगा। अगर वो फिटनेस टेस्ट में पास हो गए, मतलब सब ठीक रहा, तो आप वो व्हीकल चला सकते हैं, अदरवाइज़ आपको वो व्हीकल चलाने नहीं दिया जाएगा। जहाँ तक कि प्राइवेट व्हीकल की बात की जाए तो बीस साल के बाद उसका भी हमें फिटनेस टेस्ट कराना पड़ेगा और वो ठीक कंडीशन में रहा तो आगे हम उसे चला सकते हैं। तो ये स्क्रैपिंग पॉलिसी के तहत ऑटो सेक्टर को इसका बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि लोग इस पॉलिसी के चलते ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर फोकस करेंगे। और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का नाम आते ही हमें एक स्टॉक मद्देनज़र आता है तो वो है TATA MOTORS। तो TATA MOTORS इसमें हमें बहुत ही ग्रोथ करते हुए देखने को मिल रहा है। TATA MOTORS में हमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का तो बहुत ही ज़्यादा स्कोप देखने को मिल रहा है। जहाँ तक इलेक्ट्रिक चार्जेस हो, इलेक्ट्रिक सेंटर्स हो व्हीकल्स के, वो हमें बढ़ोतरी करते हुए TATA MOTORS ये शेयर देखने को मिल रहा है। तो आज हम TATA MOTORS इस शेयर के बारे में जानेंगे, इसके अगले Targets क्या रहेंगे और इसकी थोड़ी सी एनालिसिस भी हम कर लेंगे। जहाँ तक कि इसके वन ईयर के परफॉर्मेंस की बात की जाए तो TATA MOTORS 92.24% देखने को मिलता है। अदर सेक्टर वाइज ये हाई है। जहाँ तक कि इसके नेट सेल्स की बात की जाए तो two lakh sixty one thousand sixty seven की इसकी नेट सेल भी देखने को मिलती है। जहाँ तक कि नेट सेल्स की बात की जाए, नेट सेल्स मतलब सेल होना, जो चीज़ें सेल्स होते रहती है, तो TATA MOTORS की सेल्स ग्रोथ एकदम बढ़िया हमें देखने को मिलती है। और अब ये पॉलिसी के तहत इसमें बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ हमें देखने को मिलती है। मार्केट ये ऐसी चीज़ है कि जहाँ नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों बातें हमें देखने को मिलती है। तो इसमें थोड़ी सी नेगेटिविटी आने के बाद आप ऐसा मत सोच लेना कि ये वीडियो में ऐसा कहा गया था, वो वीडियो में वैसा गया था, तब भी ये स्टॉक नीचे क्यों जा रहा है। तो ये थोड़ी वर्टेलिटी बनी हुई रहती है, लेकिन लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से देखा जाए तो ये स्टॉक बहुत ही बेहतरीन ये स्टॉक है। जहाँ तक कि TATA MOTORS हो, टाटा पावर हो, टाटा केमिकल्स हो, ये सभी सेक्टर में टाटा की जो स्टॉक्स है ये हमें बेहद ही ग्रोथ करने वाले देखने को मिलने वाले हैं। जहाँ तक कि इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की भी बात की जाए तो 42.39% प्रमोटर की होल्डिंग हमें देखने को मिलती है। मैं आपसे बार-बार अभी तक के वीडियो में आपसे कहते आई हूँगी कि जहाँ तक प्रमोटर की होल्डिंग जहाँ हमें ज़्यादा देखने को मिलेगी वो शेयर कभी भी लॉस में चलता हुआ नहीं दिखेगा। लॉस में चलेगा भी, लेकिन प्रमोटर ऐसा कोई भी डिसीजन आलतू फालतू नहीं लेंगे कि जिससे ये स्टॉक लॉस में चला जाए। हमेशा वो ग्रोथ करने के बारे में ही सोचेंगे कि ये शेयर को हम कैसा ज़्यादा ग्रोथेबल बनाएं, क्योंकि ज़्यादा उनका स्टेक होता है, मतलब जहाँ लॉस हो गया तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा भुगतान उन्हें ही करना पड़ेगा, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट के बारे में ही सोचेंगे।
जहाँ तक कि TATA MOTORS के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स की बात भी की जाए तो वो भी उन्होंने शानदार परफॉर्मेंस दिखाए थे। तो TATA MOTORS के सेल्स भी हमें 5.55% से ग्रोथेबल देखने को मिल रही है। सेल्स बड़ी मतलब स्टॉक ये अच्छा ट्रेंड करते हुए देखने को मिल रहा है, ये बात आप ध्यान में रख लें। जहाँ तक इसके टेक्निकल रेटिंग की बात की जाए तो डेली Basis पे, वीकली Basis पे, मंथली Basis पे सभी हमें मूविंग एवरेजेस हो, टेक्निकल इंडिकेटर्स हो, मूविंग एवरेजेस क्रॉस ओवर सभी हमें बुलिश रेंज में देखने को मिल रहे हैं। आगे हम इसके Target भी जानेंगे। जहाँ तक कि इसके थोड़े से ओवरव्यू की बात की जाए तो मार्केट कैप वाइज ये स्टॉक 98,646 करोड़ रुपीस का देखने को मिलता है। इसके बुक वैल्यू पर शेयर देखा जाए तो 203.70 इसका बुक वैल्यू देखने को मिलता है और पीसी इसका 17.36 देखने को। सेक्टर वाइज इसका पी देखा जाए तो बहुत ही खास है 52.43 का। जहाँ तक कि इसके नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो उसमें भी हमें 67.2% देखने को मिला। जहाँ तक कि इसके E B I T D की बात की जाए तो वो 54.87% देखने को मिला एज 2019 के मुकाबले। TATAMotorss E P S has increase also 8.07% के साथ। वहाँ दिसंबर 2019 में वो था 5.02%। मतलब यहाँ तक कि TATA MOTORS के EPS हो, EBITDA हो या नेट प्रॉफिट हो, सभी में हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। जहाँ तक कि इसके आज के चार्ट पैटर्न की बात की जाए तो इसने अपनी ओपनिंग 293.60 पर की थी और अब ये फिलहाल ट्रेड कर रहा है 319.45 पर यह ट्रेड करता दिख रहा है। इसमें लगभग हमें 14.25% की ग्रोथ होते हुए देखने को मिली। एक दिन में इतनी ग्रोथ ये कर सकता है तो अगले ही दिन थोड़ा सा लो भी जा सकता है। ऐसा नहीं है कि ये कांस्टेंट ऐसा ही अप ट्रेंड ही बना रहेगा। इसमें थोड़ी सी वर्टिलिटी आए तो इसमें घबराना नहीं चाहिए। लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से मैं आपको बता रही हूँ, ये स्टॉक बहुत ही खास है आपके लिए, तो ये स्टॉक में आप ज़रूर ज़रूर इन्वेस्ट कर कर बहुत सारा प्रॉफिट कमा सकते हैं। जहाँ तक कि इसकी रिकमेंडेशन आ रही है मोतीलाल ओसवाल की तरफ से तो 350 का Target इसमें बताया जा रहा है। जहाँ तक कि इसके 320 का Target हो ये जल्दी अचीव कर लेगा और इसके 350 के Target आने तक ये बात तो सची हो जाएगी। सो Target प्राइस को मद्देनज़र रखते हुए आप इसमें बाइंग की कॉल ले सकते हैं और साथ ही साथ आप इसमें थोड़ी सी और डीपली एनालिसिस भी करके इस स्टॉक में खरीदारी कर सकते हैं। पर मेरे नज़रिए से देखा जाए तो ये स्टॉक आपको कभी भी पीछे देखने की ज़रूरत नहीं लाएगा। ये स्टॉक आपको हमेशा ग्रोथेबल ही देखने को मिलेगा आगे कुछ ईयर के बाद। ईयर बोलो या 6 मंथ या 1 ईयर के बाद भी देखा जाए तो ये स्टॉक आपको ग्रोथेबल ही देखने को मिलेगा, क्योंकि जिस तरह से अभी माहौल बन रहा है इलेक्ट्रिक व्हीकल का, तो ये सेक्टर, ये स्टॉक हमें अप ट्रेंड ही करता हुआ देखने को मिलेगा। I hope आपको सब इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि ऐसी नॉलेजेबल वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। So thank you so much.